हेलो दोस्तों, easy Advisor में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप SBI के एटीएम को किस तरह से एक्टिवेट कर सकते हैं और उसके अलग-अलग क्या-क्या प्रोसेस है विथ डेमो। तो सबसे पहले उसके आपको ये बता दूं कि चार अलग-अलग प्रोसेस से आप SBI का एटीएम एक्टिवेट कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इजी प्रोसेस जो है हम उसका डेमो आपको इस video में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आप आईवीआरएस के थ्रू भी इसको एक्टिवेट करवा सकते हैं, एक नंबर पे कॉल करना होता है, या फिर आप एसएमएस के थ्रू भी इसको एक्टिवेट करवा सकते हैं। एक नंबर पे आपको एसएमएस करना होता है, आपकी डिटेल्स इंटरनेट banking के थ्रू भी आप इसको एक्टिवेट करवा सकते हैं। लेकिन जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो है SBI के किसी भी एटीएम में जाके SBI के एटीएम को एक्टिवेट करवाना। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन यही है। आईवीआरएस और एसएमएस वगैरह के थ्रू अगर आप एक्टिवेट करोगे तो आपको पिन चेंज करने के लिए एटीएम जाना ही होगा। सो इस सबसे बेस्ट है कि आप एटीएम जाके ही आपका ATM कार्ड एक्टिवेट कराए। तो आइए आपको ले चलते हैं SBI के एटीएम में। तो दोस्तों हम SBI के एटीएम में आ चुके हैं। यहाँ पर हम आपको SBI के एटीएम किस तरह से एक्टिवेट करना है पूरा प्रोसेस बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको SBI का एटीएम अंदर इंसर्ट करना है। यहाँ पर ये कार्ड रीड कर रहा है। अब इसने ये रिमार्क दे दिया, प्लीज़ टेक योर कार्ड। आपका कार्ड वहाँ से रिमूव करना है। यहाँ पर आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, कोई भी लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद ये बोलता है कि दो डिजिट के कोई नंबर आपको यहाँ पर प्रेस करना है 10 से 99 के बीच में। अब यहाँ आपको पिन जनरेट करना है तो पिन जनरेट पर क्लिक करना है आपको। उसके बाद यहाँ पर आपको आपका अकाउंट नंबर डालना है जिससे आपका ये एटीएम लिंक है, वो complete account number आपको यहाँ पर पूरा मेंशन करना है। इसमें कोई भी वर्ड इनकरेक्ट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको आपका पूरा अकाउंट नंबर डालना है। अकाउंट नंबर कंप्लीट इंटर करने के बाद आपको करेक्ट करना है, प्रोसीड करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अगला विंडो ओपन होगा जिसमें आपको आपका 10 डिजिट का mobile number insert ऐड करना है जो आपके इस अकाउंट के साथ रजिस्टर्ड है। याद रखिए वही नंबर आपको डालना है जो आपका इस अकाउंट के साथ रजिस्टर्ड है। नंबर डालने के बाद प्रोसीड करना है। यहाँ पर ये बता रहा है कि योर ट्रांजैक्शन इज प्रोसीड। उसके बाद आपको ऐसा एक रिसिप्ट ये एटीएम से निकलेगा जिसमें ये लिखा हुआ होगा कि आपका OTP हमने भेज दिया है। तुरंत ही थोड़ी ही देर में कुछ सेकंड्स में ही आपके Registered mobile number पे ऐसा OTP आ जाएगा। OTP देखिए दोस्तों वर्ड्स में लिखा हुआ है 2988। सो फिर से आपको एटीएम में जाना है, ATM card को इंसर्ट करना है। प्लीज़ टेक योर कार्ड। अभी इसने आपका कार्ड रीड नहीं किया, इसका मतलब ये नहीं कि कोई प्रॉब्लम है, कार्ड प्रॉपर इंसर्ट नहीं हुआ। आपको सही तरीके से कार्ड को यहाँ पर इंसर्ट करना है। तो फिर से आप कार्ड इंसर्ट करेंगे तो एक नया विंडो ओपन होगा।
Please take your card. ये देखिए फिर अभी भी कार्ड रीड नहीं हुआ, फिर से इंसर्ट करना होगा। ये कार्ड री इंसर्ट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको अगेन लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। ये देखिए हमने लैंग्वेज सेलेक्ट किए। यहाँ पर 10 से 99 के बीच में कोई भी दो वर्ड्स आपको यहाँ पर डालना है। ये डालने के बाद आपको यस पर क्लिक करना है। यहाँ जो OTP आपको आया था आपके Registered mobile number पर, वो OTP आपको यहाँ पर डालना है। प्लीज़ इंटर योर पिन। जो OTP आपको आया था आपके मोबाइल पर, जो वर्ड्स में लिखा हुआ था, वो वाला आपको यहाँ पर डालना है। ये डालने के बाद आपको नेक्स्ट विंडो ओपन होगी। यहाँ पर बहुत अलग अलग ऑप्शंस है, लेकिन हमको जो हमारा काम करना है, पिन चेंज करना है, तो आपको banking पर क्लिक करना है। banking पर क्लिक करने के बाद भी अलग अलग नए ऑप्शंस आएंगे। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखिए पिन चेंज का एक ऑप्शन है, यहाँ आपको क्लिक करना होगा पिन चेंज। अब आप आपके हिसाब से जो भी आपको पिन रखना है वो पिन आप यहाँ पर इंटर कर सकते हैं। जो भी आपको चार डिजिट का आपके SBI के एटीएम का पिन सेट करना है वो एक बार डालना है। फिर से please re enter your pin, again आपको जो आपने पिन डाला है अभी वो वाला डालना है और कुछ ही देर में आपका एटीएम एक्टिवेट हो जाएगा। ये देखिए, your transaction is being proceed, please wait. जैसे ही ये सक्सेस हो जाएगा तो ये देखिए ट्रांजैक्शन कंप्लीट। इसका मतलब ये है कि आपका जो एटीएम है वो कम्प्लीटली एक्टिवेट हो चुका है। तो दोस्तों video कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए।
अगर इतना सब करने के बाद भी आप एटीएम एक्टिवेट नहीं करवा पा रहे तो आप SBI bank में जाके ग्रीन चैनल पे जाके वहां से किसी भी एम्प्लॉय से आप एक्टिवेट करवा सकते हैं। और इसकी कंप्लीट डिटेल्स हमने आ, हमारे ब्लॉग पे भी अपडेट किया हुआ है, जिसकी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहां से भी चेक कर सकते हैं। easyadvisor dot blogspot dot com. Video देखने के लिए थैंक यू.